शूरतगर्ट से खबर जहां विदान सवा चेत्वर से कॉंग्रेस टिगट मांग रहे अमित कडवास्रा ने अपने कार्यकर्ताओं के साथ मानक सरनिवास पर प्रोग्राम आयोजित कर कॉंग्रेस परत्याशी डूंगर राम गेदर को समर्थन दिया सेंकडू कार्यकर्ता कार्यकरम में पहुंचे कॉंग्रिस डुंगर राम गेदर ने विश्वास दिलाया कि आपके द्वारा दिये गए मान सम्मान को ठेस नहीं पहुंचने दुगा कार्यकरम में नगरपाली का चेयर्पमेन परसाराम भाटिया ने भावु को कर दोंगर राम गेदर को जीत दिलाने की अपील की कार्यकरम में नगरपाली का उपाध्यक्ष सलीम कुरेशी, पुरोपरदान साहब राम पुनिया, परमजीत सिंग रंधावा, सरपंच पुरोब्लोक अध्यक्ष वेद कडवासरा भी मौझूद रहे अध्यक्ष पुरोब्लोक अध्यक्ष वेदान फूरापल भी मौझूद रहे जो आदमी किसी भी पार्टी का पदादिकारी है कारे करता है उसका हक है कि वो अपनी पार्टी से टिगट मांगे और इस हक के साथ उन्होंने टिगट के लिए आवेदन किया और जो भी आहिकमान ने फैंसला किया आज उस आहिकमान के फैंसले को मान करके अपनी पूरी की यूटेंगे ये कारेकरम आपने बनाया है और इसके लिए अमित कड़वास राजी का शिर्वेद प्रगास कड़वास राजी का और पूरी की पूरी टीम का धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने आज चुनाव की पूरी कमान संभाल ली है कि हम सब जितने भी हम प्रत सब्सादेंगे उपर उसके क्या गरात है देखो जब से 2014 में केंदर में 24 जनता पारटी की सरकार बनी है हम दो और हमारे दो की सरकार बनी है उसके बाद पूरे देशकेंदर एक डर का महुल पैदा किया जा रहा है सविधानिक संस्ताओं को खतम किया जा है सविधान को खतम किया जा रहा है और सविधानिक संस्ताओं का गलती इस्तेमाल करके और चुनाव को परभावित करने का काम हमेशा से होता है और आज अभी राजस्तान की बातनी जहां जहां भी विधानसवा के चुनाव हुए जहां जहां भी राज्यासभा के चुनाओ हुए जहां जहां भी और कोई चुनाओ हुए उन चुनाओं के से पहले उस परदेश के अंदर E.D. का, C.B.A. का, इंकम टेक्स का, इन सारे के सारे भी बागों का इस्तेमाल के अंदर की सरकार करती आई है, लेकिन हमारे मुख्या म ने उस दिन दो गारंटी राजस्तान की जनता को दी थी, इसलिए आप लोगों ने दो परिवारों के घर पर चापे लगाए हैं, कल हम साथ यानि गारंटी और परदेश को देंगे, आप साथ घरों पर चापे मार करें बताओ, और उसके बाद हम और ज़्यादा गारंटी देंगे, और और ज्यादा जोस के साथ कॉंग्रेस पार्टी के हमारा हाई कमान, कॉंग्रेस पार्टी के हमारे पदादिकारी, कॉंग्रेस पार्टी के हमारे कारे करता इस चुनाव की तैयारी में जुट गए हैं, और किसी भी तरह की, चाई सीबी आई हो, इड़ी हो, इन स्रवर्टिज के विढ़न के बीच ब इंदर गाएं लेकर सर्गर्वे o सुर्ट गेरिश पर। पार्ण के विदांसवाक स्मर्थ 캡़र्वह रखा गया। या से टिक्ट मांग रहे थे ऐंद जी कडवास्ण उन्होंने आज यहां पर समर्थन दिया है डूंगराम जी गेदर को तो इस पर मर्साइथ है अभी इंदर जी रंदावाजी यहां से दावदारी कर रहे थे सब क्या करना चाहूं आज यहां कडवासरा जी के यहां प्रोग्राम था कांगरस पार्टी की तरफ से पूरा इन्होंने अपना और अपने समर्थन को कठा करके डूंगराम जैतर जी को समर्थन दिया है टिक्ट लेना टिक्ट मांगना एक प्रक्रिया होती है काम करने वाले लोग मांगते हैं लेकिन पार्टी के जो एक प्रंप्रा है एक टिक्ट है वो डूंगराव गैदर जी को मिलगी सारे लोग खुश हैं सारे हम साथ हैं बड़ा अच्छा प्रत्यासी है और सबसे बड़ी बात है भी कांग्रेस पार्टी का बड़ा अच्छा मौल है, सूर्टकट के साथ साथ पूरे राजस्तान में कांग्रेस पार्टी का बहुत अच्छा मौल है, कांग्रेस पार्टी ने जो पांच साल में काम किये, इतनी अच्छी अच्छी योजना लेके जो आपने मतलब कॉंग्रेस प्रत्यक्षी डूंगराम गेदर को यहां से जो समर्थन दिया है और आप दस जन जो थे यहां पर दावेदारी कर रहे थे उसके अंदर आप एक मजबूत दावेदार के रूप में माने जा रहे थे कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से तो आज जो कॉंग्रेस पार्टी के लिए दस लोग दावेदारी कर रहे थे लेकिन टिकेट तो हम सबको पता है कि पार्टी ने एक आदमी को देनी थी कॉंग्रेस पार्टी ने माने डूंगराम जी गेदर साब को टिकेट दी उसके बाद हम सबी जो मेरे साथ लगे होए कारे करता थे भाई थे जो मजबूती से मेरे सिकंदा मिला कर मेरे साथ चल रहे थे उन लोगों के फोन आये मैंने भी उन से संपरक किया कि हमें क्या करना चीए तो सबी लोगों का बहुत अच्छा मैंसे जाया कि बोले भाई देखो टिकट दस लोग मांग रहे थे एक को मिलनी थी कोई बात नहीं पार्टी ने अच्छा नीड़ने किया है अगर डुंगर राम करता समयलन रखा और सभी भायों से दुबारा विचार के चर्चा की और सभी सभी का ये एकमत हो कर इन्हों ने का कि विमकांगरेस पार्टी के साथ हैं और हमने ये निरने लिया और अच्छे के लिए परचार शुरू कर दिया आपके साथ और भी जो थे दावेदार अभी जिते भी लोग थे मेरे ख्याल से लग बग सभी लोगोंने साथ दे दिया है और एकाद कोई जैसे जो पूरो प्रतियासी रहे हैं उन लोगों के अगर हम बात करेंगे तो वह एक बगावत में हैं उनके अलावा जो भी बचते हैं जो भी साथ ही हमारे जैसे जुब बैन जू मुझे ऐसी उमीद है लेकिन जिन्हों ने बगावत किया है उनके बगावत का मैं वरपूर खिलाफत करता हूं और यह कहना चाहता हूं कि उनका कोई हक नहीं कि वह इस पार्टी से आज इनको टिकेट मिला और वह बगावत करें बगावत तो अगर हम करें तो यह है कि हमें किया और अगर वह बात करते हैं कि यह बहुजन से कल आए इननों ने पार्टी के लिए चार साल काम किया है यह हम नहीं कह रहे हैं यह वह नुवान जी खुद कहते थे पिछले दिनों राजियासर में बोले हैं कि भाई डूंगर जी ने पार्टी को मजबूत करने का काम किय तो आज उसका नतीजा यह फिर भी पार्टी ने दो बार दो दफा और इनके इनको मोका दे दिया फिर भी चुनाव जीत नहीं पाए तो पार्टी ने पर्तियासी चेंज कर दिया तो कोई गलत नहीं किया पार्टी यह चाहती है कि भी कोई नहीं पर्तियासी आए वह चुनाव जीत कर आए तो हम सरकार को रिपीट करें और जन्वावनाओं को समझते वे जनतागा काम करें किसानों के इत्मे काम करें और जो बेरोजगारी है उसको कहीं ना कहीं हम इस चेत में परदेश में चुटक आए पर जिक performances करें तेस 시त करें, पर जोते राए ख जयेμε BARगाव मे चिल valor है को राए जनताओं कै फो यहायां कर में लगाव जेमा यह हम जदेए तो पनुटकल कहीं है